हेलो एवरीवन, तो चलिए आज का क्लास स्टार्ट करते हैं। और पिछले क्लास में हम लोग देखे हैं फोर्टी एथ नंबर क्वेश्चन तक, आज देखेंगे हम लोग फोर्टी फर्स्ट से। क्वेश्चन पढ़ते हैं डायरेक्टली। क्या दिया है यहाँ? The most of Ashokan inscriptions are in which language and script. यहाँ पर लैंग्वेज और स्क्रिप्ट दोनों ही पूछे गए हैं। किसके बारे में? कि अशोक के जितने भी शिलालेख और अभिलेख थे उसमें से मैक्सिमम, मैक्सिमम जो, अ, इंस्क्रिप्शंस हैं वो कौन से लैंग्वेज और कौन से स्क्रिप्ट में लिखे गए हैं। तो आप अगर गौर करोगे तो चारों ऑप्शन में आपको मिलेगा ब्राह्मी, है ना। ब्राह्मी से क्या पता चला कि स्क्रिप्ट तो आपका फिक्स हो गया कि ब्राह्मी ही होगा, और अगर लैंग्वेज आप जानते हो तो लैंग्वेज कौन सा होगा इसका? प्राकृत। तो प्राकृत भाषा में और ब्राह्मी लिपि में लिखे गए हैं कौन से? मोस्ट ऑफ अशोकन इंस्क्रिप्शंस। इसका first number option correct answer है। अब जरा देख लो फोर्टी सेकेंड देखो, यहाँ पर दिया क्या है? यहाँ पर दिया है Ashokan bilingual Greek and Aramaic inscription has found from which place. तो जरा देख लो, बाइलिंगुअल मतलब दो भाषाओं में लिखा गया है कौन से इंस्क्रिप्शन को। एक ऐसा अशोकन इंस्क्रिप्शन है जिसको दो लैंग्वेज में यानी ग्रीक और आर्मेइक लैंग्वेज में लिखा गया है, और ये कौन से प्लेस से मिला है इसको आपको बताना है। मतलब दो लैंग्वेज का इस्तेमाल किया गया है, ग्रीक एंड आर्मेइक, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा आपका? यहाँ पर दिया है, अ, शहर ए कुना, फिर दिया है मनसेरा, फिर कलिंगा, फिर कलसी। अब आपको बताना है इस कि इसका आंसर क्या होगा। इसका आंसर है कि ये जो बाइलिंगुअल इंस्क्रिप्शन है ये पाया गया है आप, आपका शहर ए कुना से, ठीक है। ये है आपका सरा भी पढ़ सकते हो, शहर, हालांकि शहर भी है ये, तो शहर ए कुना से पाया गया है, प्लेस का नाम है। और इस प्लेस पे जो भी इंस्क्रिप्शन मिला है वो दो लैंग्वेज में लिखे, लिखा गया है आपका, ग्रीक और आर्मेइक, ठीक है। अब इसके बारे में जरा चर्चा कर लेते हैं। देख लो कि ये जो शहर ए कुना है ये है कहाँ, ये शहर ए कुना है कहाँ, इस चीज़ को जान लो। तो ये है आपका अफ़गानिस्तान में, और अफ़गानिस्तान में भी अगर पूछता कि कहाँ पे, तो कांधार में, ठीक है, कांधार में। अब जरा देखो तो इसका ऑप्शन, अ, तीनों तरीके से दे सकता है, कहाँ पाया गया है, प्लेस का नाम पूछा है तो अफ़गानिस्तान भी हो सकता है, कांधार भी हो सकता है, और कांधार में भी अगर पूछे कोई छोटा सा स्थान का नाम तो ये है आपका शहर ए कुना, ठीक है, ध्यान रखना आपको। और ये इंस्क्रिप्शन को पाया गया आपका 1963 में, डेट से रिलेटेड भी इसको याद कर लो, क्यों? क्योंकि ये भी कई बार, अ, कई बार नहीं लेकिन कहीं पर मैं देखा हूँ। तो इसका आंसर आपका होगा कि 1963 में पाया गया है, मतलब, अ, मिला है ये, है ना। अब जरा देखो, इसको एक और भी नाम से जाना जाता है, इसको एक और भी नाम से जाना जाता है, हालांकि नाम तो यहाँ दिया नहीं है, सिर्फ है अशोकन बाइलिंगुअल इंस्क्रिप्शन। तो इसको जाना जाता है कांधार अशोकन इंस्क्रिप्शन, ध्यान रखना, कांधार, क्यों बोला गया होगा, क्लियर है अभी तक? क्योंकि कांधार में ही है आपका शहर ए कुना, अफगानिस्तान के कांधार में ही है ये शहर ए कुना नाम का स्थान, इसलिए इसको कांधार अशोकन इंस्क्रिप्शन के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, तो ध्यान देना, अगर पूछ दे कि आ, हाँ पूछ दे कि निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा अशोकन इंस्क्रिप्शन है जो बाइलिंगुअल में पाया गया है, तो चार ऑप्शन रहेंगे, उसमें से कांधार अशोकन इंस्क्रिप्शन का भी नाम हो सकता है। ठीक है, अब जरा बात कर लेते हैं। देखो 43 नंबर में क्या है, यहाँ पर दिया है which script is used in Ashokan inscriptions found from Mansehra and Shahbazgarhi. अब देखो यहाँ पर पूछा है कि अशोकन इंस्क्रिप्शन जो पाए गए हैं आपके मनसेरा में और शहबाजगढ़ी में, इसको कौन से स्क्रिप्ट में लिखा गया है, ये पूछा है क्वेश्चन। पूरा डिटेल देखेंगे हम लोग, टेंशन मत लो, एक भी क्वेश्चन आपका छूटेगा नहीं। अब जरा देख लो, शहबाजगढ़ी और आपका मनसेरा, ये दोनों स्थान में जो भी अशोक के इंस्क्रिप्शंस मिले हैं उसको लिखे गए हैं किसमें, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर फर्स्ट देखो, खरोष्ठी, खरोष्ठी लिपि में ही इसको लिखा गया है। ठीक है, तो खरोष्ठी इसका आंसर है आपका। और खरोष्ठी के बारे में विशेषता आप जानते ही हो, अगर पूछ दे कि निम्नलिखित में से कौन सी ऐसी लिपि है जिसको हम लेफ्ट टू राइट नहीं लिखते बल्कि राइट टू लेफ्ट लिखते हैं, मतलब समझ रहे हो, मान लिया जाए ये लाइनिंग है आपके नोटबुक के, तो हम लोग कैसे लिखते हैं, ऐसे करके लिखते हैं, है ना, लेकिन ये उल्टा लिखा जाता है इस तरीके से। तो खरोष्ठी की एक ये भी विशेषता है। अब ज़रा देख लो, और एक चीज़ और, ये जो खरोष्ठी लिपि है ना, इसका एक और नाम है, ध्यान रखना। इस खरोष्ठी लिपि को एक और भी नाम से जाना जाता है, उसको जाना जाता है गांधारी लिपि। गांधारी लिपि, तो कभी कंफ्यूज मत करना, अगर कहीं दे दिया जाए गांधारी लिपि तो समझ आना ये खरोष्ठी की बात कह रहा है। और गांधारी इसलिए कहा जाता है क्योंकि कांधार जो है, कांधार को गांधार भी कहते हैं। तो एक जो कांधार है प्लेस अफगानिस्तान में, अभी भी जो बताया था, और तक्षशिला, तक्षशिला दोनों ही एरिया में बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता था खरोष्ठी लिपि का। ठीक है, तो इसलिए इसको गांधारी लिपि भी कहते हैं क्योंकि कांधार के एरिया में ज़्यादातर इसका यूज हो, हुआ करता था उस टाइम पे। तो समझ गए, बस इतना ही आपको जानना है और कुछ नहीं जानना है। और मनसेरा और शहबाजगढ़ी में जो मिले हैं अशोकन इंस्क्रिप्शंस, उसको लिखा गया है खरोष्ठी लैंग्वेज में, इसी को ध्यान रखना। अब जरा देख लो आगे, देखो क्या है, फोर्टी फोर्थ नंबर में क्या दिया है, which one of the following scripts of Indian India ancient India was written from right to left. अभी अभी पूछ दिया है ना, इसके पहले ही बताया कि कौन से ऐसे स्क्रिप्ट है जिसको राइट से लेफ्ट की ओर लिखते हैं। तो खरोष्ठी इसका आंसर हो जाएगा, कहाँ दिया है, ऑप्शन नंबर डी में, इसका आंसर है आपका ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, अब जरा देख लो फोर्टी फिफ्थ नंबर में क्या दिया है, यहाँ दिया है Heliodorus Besnagar inscription is contexted with, मतलब किससे संदर्भ रखता है ये, किससे, आ, किससे रिलेटेड है। हेल, आ, हेलियोडोरस का जो बेसनगर इंस्क्रिप्शन है ये कौन से भगवान से रिलेटेड है, ये चीज़ यहाँ पर पूछा गया है। देख लो यहाँ पर दिया है आंसर क्या है, देख लो यहाँ दिया है शंकर, शंकरसना एंड वासुदेवा, संकर्षणा एंड प्रद्युम्न, संकर्षण और प्रद्युम्न और वासुदेव, ओनली वासुदेव। तो इसका आंसर आपका only Vasudev, D number option इसका करेक्ट है। अब इसके बारे में जरा हम लोग डिटेल में देखेंगे हेलियोडोरस बेसनगर इंस्क्रिप्शन के बारे में कि है क्या, कैसे आया ये क्वेश्चन में और आ, बनाया किसने इसको, सारा चीज़ देखेंगे, ठीक है। तो देख लो, सबसे पहली बात एक चीज़ जान लो, आपको इसके बारे में जानना पड़ेगा। हेलियोडोरस बेसनगर इंस्क्रिप्शन जो है ये है कहाँ। जब भी इस तरीके के कोई क्वेश्चन पूछता है ना तो आपके दिमाग में आना चाहिए कि आखिर है कहाँ, प्लेस का नाम, फिर आप प्लेस से रिलेट कर पाओगे चीज़ों को, ठीक है। तो ये आपका है हेलियोडोरस का जो स्तंभ है ये है आपका एमपी में, एमपी यानी मध्य प्रदेश में, और उसमें भी विदिशा ज़िले में, विदिशा ज़िले में, और विदिशा के अंदर ही है आपका एक बेसनगर है ना, बेसनगर ये जो यहाँ पर लिखा गया है ये एमपी के विदिशा ज़िले में है बेसनगर नाम का स्थान, वहीं पर है हेलियोडोरस बेसनगर इंस्क्रिप्शन। अगर वहाँ के लोकल कोई आप, आप लोगों में से होंगे तो आप समझ जाएंगे अगर मैं एक वर्ड बोलूँगा तो। कभी आपने सुना है खाम बाबा कहाँ है? खाम बाबा, तो ये खाम बाबा आपका कहीं नहीं है, इसी का दूसरा नाम है हेलियोडोरस बेसनगर इंस्क्रिप्शन जो है, इसको वहाँ के लोकल लैंग्वेज में खाम बाबा के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो खाम बाबा को ध्यान रखना। और हाँ, हो सकता है क्वेश्चन आपसे पूछ दिया जाए कि लोकल लैंग्वेज में हेलियोडोरस बेसनगर इंस्क्रिप्शन को क्या कहते हैं, खाम बाबा के नाम से प्रसिद्ध है। और फिर आपसे ऐसा भी पूछ लिया जाए कि निम्नलिखित में से कौन से इंस्क्रिप्शन को खाम बाबा के नाम से भी जानते हैं, तो हेलियोडोरस बेसनगर इंस्क्रिप्शन को, ठीक है। अब जरा देख लो, हेलियोडोरस जो थे वो एक व्यक्ति थे, ठीक है। कौन से व्यक्ति थे? तो ये एक ग्रीक यानी यूनानी राजदूत थे। ध्यान से समझना कि ये क्यों बना, कैसे बना और इस स्तंभ को आ, किस आ, किसने बनाया और किस लिए बनाया। तो ये जो हेलियोडोरस थे ना, ये ग्रीक आ, मतलब यूनानी राजदूत थे जो शुंग डायनेस्टी के, ध्यान से समझना, शुंग डायनेस्टी के एक राजा थे भागभद्र। इससे रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछा गया है, इसलिए मैं डिटेल अभी बता दे रहा हूँ ताकि अगले आगे क्वेश्चन आए तो आप समझ जाओगे। भागभद्र एक शुंग डायनेस्टी के राजा थे, उसके दरबार में एक राजदूत आए थे और वो कहाँ से आए थे? ग्रीक के थे, यूनान के थे, यूनानी थे, उन्हीं का नाम था हेलियोडोरस, ठीक है। अब जरा देखो, अब यहाँ ये आए तो बहुत कुछ यहाँ के लोकल भगवान के बारे में जाने, विष्णु भगवान के बारे में जाने। हालांकि ये जहाँ पर बनाया गया है इसके इर्द गिर्द विष्णु भगवान के भी बहुत सारे मतलब मंदिर हैं वहाँ पे, ठीक है। तो वहाँ पर विष्णु मंदिर हुआ करता था और विष्णु भगवान को ही हम लोग क्या कहते हैं, वासुदेव कहते हैं ना, वासुदेव। और उनकी ही प्रशंसा में इस स्तंभ पर कुछ चीज़ें लिखी गई हैं। किसके प्रशंसा में? वासुदेव के प्रशंसा में। और ये बनाया किसके पहल से गया था? तो हेलियोडोरस ने ही बनाया था इसको, ठीक है। इसलिए इसको जाना गया हेलियोडोरस बेसनगर इंस्क्रिप्शन। और इसमें भगवान विष्णु के बारे में डिटेल बताया गया है, लिखा गया है। इसलिए यहाँ पर पूछा है क्वेश्चन कि किससे कॉन्टेक्स्ट रखता है, कौन से भगवान से ये वास्ता रखता है, तो वासुदेव से। अब जरा बात करते हैं आगे, देखो 46 नंबर देखो, यहाँ पर बोला है among the following which inscription is associated with Kalinga king Kharavela. अब कलिंग के जो राजा थे खारवेल, तो ये कौन से ऐसा इंस्क्रिप्शन है जो इससे एसोसिएटेड है, मतलब संबंधित हैं। तो यहाँ पर देखो हाथी गुम्फा है, जूनागढ़ है, नाना घाट है और यहाँ पर नासिक है। तो आपको बताना है इसका आंसर क्या होगा जो कलिंग के राजा खारवेल से बिलोंग करता है। तो इसका आंसर क्या है और इसका आंसर क्या है देख लो यहाँ पर आ, कहाँ दिया है, हाँ कलिंग के राजा जो खारवेल हैं उससे कौन सा एसोसिएटेड है, कौन सा अभिलेख और शिलालेख है वो संबंधित है। तो आंसर इसका फर्स्ट नंबर ऑप्शन है जिसका आंसर है हाथी गुम्फा, ठीक है। ध्यान रखना हाथी गुम्फा जो शिलालेख है ये बिलोंग करता है कलिंग के राजा खारवेल से। कैसे ये मैं बताता हूँ। देखो सबसे पहली बात जान लो, अभी अभी मैं बताया कि लोकेशन आप लोग जानने की कोशिश करो कि ये हाथी गुम्फा जो है, हाथी गुम्फा जो शिलालेख है ये है कहाँ, तो ये है आपका उड़ीसा में। कहाँ है? उड़ीसा में। और कलिंग की बात आई है तो आप लोग समझ गए होंगे, है ना, उड़ीसा से संबंधित होगा। अब ज़रा देखो ये उड़ीसा में है और भुवनेश्वर से थोड़े दूर पर एक उदयगिरी, उदयगिरी पहाड़ी पर है, ठीक है। तो ये उड़ीसा में भुवनेश्वर से कुछ दूरी पर उदयगिरी नामक पहाड़ी पर स्थित है क्या, हाथी गुम्फा अभिलेख, ठीक है। और इसको बनाया किसने था, तो इसको बनाया था कलिंग राज जो थे खारवेल, उन्होंने, मतलब यही कलिंग के राजा खारवेल ने ही इसको, मतलब इस पर क्या क्या आ, क्या किया गया था, तो उत्कीर्ण करवाया था। उत्कीर्ण मतलब समझते हो, थोड़ा सा भारी भरकम सा कह सकते हो कि भारी भरकम तो नहीं, अगर सुने होंगे आप लोग तो। तो उत्कीर्ण का मतलब होता है वहाँ पर खुदवा करके उस पर लिखवा लिखवाया गया था, है ना, किसके द्वारा, कलिंग के राजा खारवेल के द्वारा। तो ध्यान रखना कि हाथी गुम्फा कहाँ पर है, तो उड़ीसा के भुवनेश्वर से कुछ दूरी पर उदयगिरी नामक पहाड़ी पर स्थित है। और इसको बनाया किसने था, इस अभिलेख में लिखवाया किसने था, तो कलिंग के राजा खारवेल, ठीक है, कलिंग के जो राजा थे खारवेल वो।
अब जरा देखो, एक चीज़ और इससे पूछ सकता है हाथी गुम्फा से रिलेटेड कि हाथी गुम्फा जो अभिलेख है ये कौन से भाषा में लिखा गया है इसको, तो ये प्राकृत भाषा में लिखा गया है इसको भी, ठीक है। तो ध्यान रखना प्राकृत भाषा में इसको भी लिखा गया है, किसको, हाथी गुम्फा शिलालेख को, ठीक है। अब जरा देख लो यहाँ पर दिया है क्या, यहाँ दिया first of all which king issued a long inscription in pure Sanskrit language in India. मतलब बहुत लंबा चौड़ा इंस्क्रिप्शन इसमें लिखा गया है, बहुत कुछ लिखा गया है और वो संस्कृत लैंग्वेज में लिखा गया है, बहुत ही लंबा इंस्क्रिप्शन लिखा गया है इस पर। और कौन से राजा थे जिन्होंने बहुत लंबे इंस्क्रिप्शन को लिखवाया उस पर और संस्कृत लैंग्वेज में लिखाया इंडिया में, है ना। तो इसका आंसर क्या होगा आपका देख लो। इसका आंसर अगर आपको जूनागढ़ दिख रहा होगा, कहाँ दिख रहा है कुछ, हम्म, नहीं ये तो राजा का नाम पूछा है, है ना, ये राजा का नाम पूछा है। तो ज़रा देख लो, इसको बनाया था आपको यहाँ पर दिया है ग्रीक किंग मिनांडर और शक क्षत्रप रुद्रदमन। तो इसका आंसर क्या होगा आपका, B number option, B number option ही इसका है कि शक के क्षत्रप देख लो, ये स्ट्रैप मत पढ़ना इंग्लिश वाला, है ना, ये है आपका क्षत्रप, क्षत्रप पढ़ाएगा ये, है ना। हालांकि के भी होना चाहिए था एस के पहले, लेकिन नहीं है, फिर भी आप समझ जाओ कि वो क्षत्रप ही कहेंगे, क्षत्रप कहेंगे। तो वहाँ जो शक के राजा थे, शक डायनेस्टी के रुद्रदमन, उन्होंने लिखवाया था। और रुद्रदमन में भी अगर दे देता रुद्रदमन प्रथम द्वितीय ऐसे करके, तो ये प्रथम होता, ठीक है। तो ध्यान रखना रुद्रदमन प्रथम, ठीक है। ये क्या करवाए थे, इसको इस इंस्क्रिप्शन को संस्कृत लैंग्वेज में लिखवाए थे। तो ध्यान रखना इसका आंसर होगा आपका शक क्षत्रप रुद्रदमन, ठीक। अब जरा देख लो, और ये है कौन सा, ये कौन से इंस्क्रिप्शन की बात कह रहा है, तो ये बात कह रहा है आपका जूनागढ़, जूनागढ़ रॉक इंस्क्रिप्शन। बहुत बार सुने होंगे आप लोग अगर अच्छे से बुक पढ़े होंगे तो। क्या लिख रहा हूँ मैं देखो, जूनागढ़, ठीक है, जूनागढ़ रॉक इंस्क्रिप्शन। इसको किसने बनवाया, रुद्रदमन प्रथम ने। किस लैंग्वेज में, संस्कृत लैंग्वेज में। बहुत ज़्यादा लंबा इंस्क्रिप्शन है संस्कृत लैंग्वेज में। बस इतनी सी बात आपको ध्यान रखनी है। अब ज़रा एक चीज़ और जान लो, ये जो आपका जूनागढ़ रॉक इंस्क्रिप्शन है ये एक और भी नाम से जाना जाता है, इसको कहते हैं Girnar, Girnar rock inscription of, rock inscription of Rudradaman, ठीक है, रुद्रदमन, समझ गए। तो इसका दूसरा नाम है आपका, मतलब इसका अगर आंसर पूछ लेता कि कौन सा इंस्क्रिप्शन के बारे में बता रहा है, तो ये बता रहा है आपका जूनागढ़ रॉक इंस्क्रिप्शन के बारे में। बनवाया किसने, रुद्रदमन प्रथम ने।
और इसको एक और नाम से जाना जाता है Girnar rock inscription of Rudradaman, क्योंकि रुद्रदमन प्रथम ने इसको बनवाया था। और अब लोकेशन की बात कर लेते हैं कि लोकेशन कौन से जगह पर है ये। तो गिरनार और जो जूनागढ़ है ये है आपका गुजरात में, ठीक है। तो गुजरात में ध्यान रखना। एक चीज़ और इससे रिलेटेड पूछ सकता है, क्या पूछ सकता है कि ये संस्कृत में तो लिखा ही गया है और किस अंदाज में लिखा गया है, तो पोएटिक अंदाज में लिखा गया है, मतलब पोएम के फॉर्म में लिखा गया है, पोएटिक स्टाइल में लिखा गया है इसको, ठीक है। तो हो सकता है आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाए ये भी कि पोएटिक अंदाज में जो इंस्क्रिप्शन मिला है संस्कृत लैंग्वेज में वो कौन सा इंस्क्रिप्शन है, तो जूनागढ़ का रॉक इंस्क्रिप्शन है, या फिर इसका दूसरा नाम है Girnar rock inscription of Rudradaman, ठीक। इतना कुछ क्लियर है। अब जरा देख लो आगे है फोर्टी एट नंबर में क्या पूछा है। यहाँ दिया whose inscription has given the earliest evidence of poetic style. अब देख लो अर्लीस्ट एविडेंस पूछा है, वो भी पोएटिक स्टाइल के बारे में अभी अभी बताया कि कौन सा इंस्क्रिप्शन को पोएटिक स्टाइल में लिखा गया है। तो यहाँ पर अब क्या आंसर मारोगे, अभी अभी क्या पढ़ा आपने, तो देख लो ऑप्शन रुद्रदमन दिख रहा है कहीं फर्स्ट नंबर, यही इसका आंसर है, है ना, कि किसका इंस्क्रिप्शन ये पूछा है, हुज इंस्क्रिप्शन, ना कि विच इंस्क्रिप्शन। विच इंस्क्रिप्शन पूछता तो क्या लिखते आप, जूनागढ़ रॉक इंस्क्रिप्शन या फिर Girnar rock inscription of Rudradaman, ठीक है। अब जरा फोर्टी नाइन्थ नंबर में देखो क्या दिया है, among the following which inscription mentioned Chandragupta Maurya and Ashoka both, मतलब दोनों के बारे में बताया गया है यहाँ पर। अब आप लोग बता दो यहाँ पर देखो चंद्रगुप्त मौर्य और अशोक के बीच क्या संबंध है, आप लोग ध्यान से देखना, बस ऐसे याद रखना आप ए बी सी, ठीक है, ए बी सी इसका सीक्वेंस याद रखना। क्या है देखो, ये फोर है अशोक, बी फोर है बिंदुसार, है ना, बिंबिसार नहीं बिंदुसार, और सी फोर है चंद्रगुप्त मौर्य। क्या फ़र्क है बिंबिसार बिंदुसार में, कभी मैं बता दूंगा डिटेल में, ठीक है, अलग अलग डायनेस्टी से बिलोंग करते हैं दोनों। देखो चंद्रगुप्त जो मौर्य हैं, चंद्रगुप्त मौर्य के जो पुत्र हैं वो थे बिंदुसार, और बिंदुसार के पुत्र थे अशोक, ठीक है। तो एक तरह से क्या हुए, चंद्रगुप्त मौर्य दादा हुए अशोक के। अब जरा देखो यहाँ पर पूछा कि कौन से इंस्क्रिप्शन में चंद्रगुप्त मौर्य और अशोक दोनों ही मेंशन किए गए हैं, तो इसका आंसर आपको बताना है। देख लो इसका आंसर आपका देखो महाक्षत्रप रुद्र दमन जूनागढ़ इंस्क्रिप्शन। अभी अभी हम लोग दो तीन दो क्वेश्चन पढ़े इसके बारे में, है ना, महाक्षत्रप रुद्र दमन का जूनागढ़ इंस्क्रिप्शन, या फिर इसको गिरनार रॉक इंस्क्रिप्शन भी जानते हैं, है ना, इस नाम से भी जानते हैं। तो इसका ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट हो जाएगा। इस पे क्या है, चंद्रगुप्त मौर्य और अशोक दोनों के बारे में लिखा गया है। अब जरा देखो आगे फिफ्टियथ नंबर में क्या दिया है, यहाँ दिया है which Samudragupta inscription describes his military achievements, मतलब लड़ाई झगड़े की बात होगी है ना, जिसमें ये जीते होंगे, तो उसके बारे में पूछ रहा है कि मिलिट्री अचीवमेंट्स के बारे में कहाँ पर डिस्क्राइब किया गया है समुद्रगुप्त के कौन से इंस्क्रिप्शन में, ये आपको बताना है। तो इसका आंसर है आपका देखो यहाँ पर दिया है एरन, गया, नालंदा और प्रयाग। तो इसका आंसर होगा प्रयाग। प्रयाग प्रशस्ति बहुत ज़्यादा फेमस इंस्क्रिप्शन है, इंस्क्रिप्शन मतलब प्रशस्ति, ठीक है।
तो समुद्रगुप्त का जो प्रयाग प्रशस्ति है वहाँ पर डिस्क्राइब किया गया है किसके मिलिट्री अचीवमेंट्स के बारे में, तो समुद्रगुप्त के मिलिट्री अचीवमेंट्स के बारे में, ठीक है। अब ज़रा देख लो, एक चीज़ और ध्यान रखना आप लोग, इसको दो नाम से जाना जाता है। किसको? ये प्रयाग इंस्क्रिप्शन को। पहला तो प्रयाग प्रशस्ति जाना जाता है, दूसरा इलाहाबाद प्रशस्ति के नाम से भी फेमस है। इलाहाबाद प्रशस्ति बोले या प्रयाग प्रशस्ति बोले, समझ जाना कि समुद्रगुप्त के इंस्क्रिप्शन के बारे में बता रहा है, ठीक है। अब ज़रा देखो और इसके बारे में क्या जान सकते हो आप लोग, ये मैं बताता हूँ। ये जो इंस्क्रिप्शन लिखा गया है समुद्रगुप्त का इंस्क्रिप्शन जो प्रयाग प्रशस्ति है वो जो लिखा गया है वो लिखा गया है संस्कृत लैंग्वेज में। मतलब प्रयाग जब भी आता है ना तो इंस्क्रिप्शन को छोड़ करके प्रशस्ति मेरे दिमाग में ज़्यादा आता है, क्योंकि हिंदी में भी मैं पढ़ा हूँ और इंग्लिश में भी पढ़ा हूँ। हालांकि इंग्लिश में ज़्यादा मतलब मुझे लगता है ऐसा, आ, मतलब कुछ कुछ वर्ड्स हिंदी वाले होते हैं जो थोड़ा सा मैं डिफ़िकल्ट मतलब मुझे लगता है, इसलिए प्रयाग के साथ प्रशस्ति ही आता है। और इलाहाबाद भी अगर बोलूँ तो इलाहाबाद के बाद प्रशस्ति ही आता है इंस्क्रिप्शन के बदले। अच्छा, इस इंस्क्रिप्शन को लिखा गया है संस्कृत लैंग्वेज में, ये भी क्वेश्चन अगर कहीं पूछ ले तो आप समझ जाना। अब इससे रिलेटेड एक चीज़ और पूछता है कि इसको कंपोज किसने किया। कंपोज यानी इस प्रशस्ति के ऊपर जो भी लिखा गया है वो कौन लिखा है, तो हरिसेन ने लिखा है। किसने लिखा है? हरिसेन, ठीक है। और हरिसेन थे कौन? तो ये समुद्रगुप्त के कोर्ट पोएट थे। कोर्ट पोएट का मतलब राज दरबारी बोल सकते हो, दरबारी दरबारी कवि जो हुआ करते थे, तो उनके समुद्रगुप्त के जो दरबारी कवि थे हरिसेन, उन्होंने ही इस पर लिखवाया था, ठीक है। मतलब उन्हीं के सेंटेंस थे समझ लो सारे के सारे। अब इस पर क्या मेंशन किया गया है कि समुद्रगुप्त कितने लोगों को हराया है ना, तो इस तरीके की बातें उस पर उनके अचीवमेंट के बारे में लिखा गया है, मिलिट्री अचीवमेंट्स इसलिए बोला है यहाँ पर। और देखो, हाँ, अशोक समुद्रगुप्त के बारे में ज़रा बात करते हैं, अशोक नहीं, समुद्रगुप्त के बारे में कि ये समुद्रगुप्त थे कौन। तो आप जानते होंगे एक गुप्ता डायनेस्टी और एक मौर्य डायनेस्टी। तो मौर्य डायनेस्टी वाले चंद्रगुप्त के बारे में यहाँ पर कुछ नहीं है, लेकिन ये जो समुद्रगुप्त थे ये चंद्रगुप्त प्रथम के पुत्र थे। किसके पुत्र थे? चंद्रगुप्त प्रथम। मौर्य वाला मत समझ लेना, ठीक है, वो मौर्य वंश के थे और चंद्रगुप्त प्रथम गुप्त वंश थे, वंश के थे, ठीक है। तो चंद्रगुप्त प्रथम के पुत्र थे समुद्रगुप्त, इस चीज़ को ध्यान में रखना। और इसके बारे में एक चीज़ और आपको जानना चाहिए, किसके बारे में? समुद्रगुप्त के बारे में क्वेश्चन पूछा जाता है, सीजीएल में पूछा गया है कि प्रथम गुप्त किंग कौन थे जो अडॉप्ट किए थे एक टाइटल को, और कौन से टाइटल? महाराज धीराज, महाराज धीराज, महाराज धीराज, ये एक टाइटल मतलब अपने आप को ऐसा घोषित किए थे, महाराज, महाराजाधिराज, ठीक है। तो वो प्रथम कौन थे? तो यही थे समुद्रगुप्त, ध्यान में रखोगे आप लोग। अब ज़रा आगे क्वेश्चन के बारे में देख लेते हैं। फिफ्टी फर्स्ट नंबर में क्या पूछा है, Harisen composer of Prayag Prashasti inscription was the court poet of which ruler. अभी अभी बताया है ना कौन से रूलर के ये कोर्ट पोएट थे, मतलब दरबारी कवि थे, तो समुद्रगुप्त के थे, ऑब्वियस सी बात है ना। तो फर्स्ट नंबर ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर है। फोर्टी सेकेंड देखो, in which century, in which century the iron pillar situated at Mehrauli Delhi was constructed. अब यहाँ पर महरौली में जो सिचुएटेड है क्या आयरन पिलर, इसके बारे में पूछा गया कि कौन से सेंचुरी में ये बनाया गया था, कंस्ट्रक्ट किया गया था। तो इसका आंसर है आपका फोर्थ सेंचुरी, इसका आंसर है फोर्थ सेंचुरी। अब ध्यान एक चीज़ और देना, इसके बारे में पूरा डिटेल बताता हूँ। देखो अगर आप लोग कहीं घूमने जाते हो ना तो सिर्फ घूम करके मत चले आओ। अगर हिस्टोरिकल प्लेस जाते हो, जैसे कुतुब मीनार गए, कहीं भी गए, लाल किला गए, तो उसके बारे में वहाँ पर हिस्ट्री बहुत ज़्यादा आपको लिखा हुआ मिलेगा, मार्बल के पत्थरों पे वहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, पूरा डिटेल में लिखा गया होता है। तो उसको भी पढ़ा करो, उसके बारे में थोड़ा गूगल कर लिया करो। ऐसा नहीं कि मुंह उठा के गए और बस लंबे लंबे सा टावर देख करके घूम के चले आए, ऐसा नहीं। ये तो एजुकेटेड का कोई पहचान ही नहीं है कि आप एजुकेटेड हो। उसके बारे में रिसर्च करो, उसके बारे में दिमाग में कुछ बिठाओ, किसी को बताओ, हो सकता है कोई बच्चे को बताओ, अपने स्टूडेंट को बताओ और किसी को भी बताओ, है ना। अब ज़रा देख लो, यहाँ पर मैं कितना कुछ बताने वाला हूँ। आयरन पिलर को कंस्ट्रक्ट किया गया फोर्थ सेंचुरी एडी में, लेकिन कंप्लीट किया गया है आपका कौन से सेंचुरी में, तो ये फिफ्थ सेंचुरी में कंप्लीट किया गया है। ध्यान रखोगे, कंस्ट्रक्ट किया गया मतलब फोर्थ सेंचुरी में, कंप्लीट हुआ है फिफ्थ सेंचुरी में। अब ज़रा बात करते हैं कि आयरन पिलर है कहाँ, तो ये आपका है कुतुब मीनार के कॉम्प्लेक्स में, मतलब कुतुब मीनार वाला जो कैंपस है उसी के अंदर आपको आयरन पिलर देखने को मिलेगा। और पता है ये क्यों फेमस है? ये इसलिए फेमस है क्योंकि ये रस्ट रेसिस्टेंट है, मतलब इस पर रस्ट जल्दी से नहीं लगता, इसलिए ज़्यादा प्रसिद्ध है। और ज़्यादा कुछ है नहीं, सात फीट हाइट है इसकी, और वहाँ पर आप जाओगे तो आपको बहुत मामूली सा लगेगा क्योंकि इतना बड़ा टावर है आपका ये कुतुब, कुतुब मीनार जो है इतना लंबा है, उसके सामने बहुत ही छोटा है, बहुत पतला भी है, तो आपको लगेगा नहीं कि अरे इस आयरन पिलर के बारे में हिस्ट्री में पढ़ना है, लेकिन इसके बहुत ही खासियत है इसकी, ठीक। तो भी देख लो, मैं बता देता हूँ। ये जो आयरन पिलर है ना, ये आयरन पिलर आपका किसके द्वारा बनाया गया ये भी कई बार पूछ लेता है। तो गुप्ता डायनेस्टी के कोई रूलर थे चंद्रगुप्त द्वितीय, अभी अभी बताया चंद्रगुप्त प्रथम के बारे में, और चंद्रगुप्त प्रथम के किस आ, मतलब उनके पुत्र कौन थे अभी मैं बताया, तो वो समुद्रगुप्त है ना, चंद्रगुप्त प्रथम के पुत्र थे समुद्रगुप्त, अभी अभी बताया था आपको। अब ज़रा देखो, आ, यहाँ पर हाँ आयरन पिलर को बनवाया किसने, तो चंद्रगुप्त द्वितीय ने, और उन्हीं के बारे में मेंशन किया गया, इसमें कुछ लिखा गया, उकेर करके लिखा गया, हालांकि आप पढ़ नहीं पाओगे वहाँ देखोगे तो। तो अगर पूछ भी ले कि किसने बनाया था तो चंद्रगुप्त द्वितीय ने बनाया था और उन्हीं के बारे में लिखा भी गया है। अब ज़रा देख लो इसके बारे में एक और क्वेश्चन क्या पूछ सकता है, हाँ कि कितने फीट हाइट है इसकी, तो सेवन फीट, ये भी ध्यान में रख लो। कहाँ है तो मेहरौली में है, मेहरौली में कुतुब मीनार ही है और उसी के कैंपस में ये अब बीचों बीच में आपको देखने को मिल जाएगा कि खड़ा है ये, ठीक है। और रस्ट, रस्ट रेसिस्टेंट है। दूसरी बात एक चीज़ और पूछ सकता है इसमें कि कौन से लॉर्ड को, कौन से भगवान को डेडिकेटेड है ये आयरन पिलर, ये आयरन पिलर कौन से भगवान को डेडिकेटेड है। हालांकि उसमें लिखा गया है चंद्रगुप्त द्वितीय के बारे में, लेकिन ये लॉर्ड विष्णु के बारे में डिटेल में है वहाँ पे, मतलब डेडिकेटेड है, लॉर्ड विष्णु को डेडिकेटेड है ये आयरन पिलर, ठीक है, तो ध्यान रखना। अब ज़रा देख लो फिफ्टी थ्री नंबर में यहाँ पर बोला है in the courtyard of Quwwat ul Islam mosque of Delhi stands the famous iron pillar in memory of. अब ज़रा देखो क्या आपको ध्यान देना है, यहाँ पर पूछा है कि कुव्वत उल इस्लाम मॉस्क जो है उसके कोर्ट आर्ट में, मतलब प्रांगण में कह सकते हो, और दिल्ली में ये stands the famous iron pillar in the memory of, iron pillar जो है वो किसके मेमोरी में आ, इसको कंस्ट्रक्ट किया गया है। तो अभी अभी बताया चंद्रगुप्त, चंद्रगुप्त द्वितीय के बारे में। अब चंद्रगुप्त कहीं दिख रहा है, चंद्रगुप्त द्वितीय कहीं लिखा है, कहीं नहीं, तो अशोक तो होगा नहीं, हर्ष तो होगा नहीं, और अनंगपाल भी नहीं होगा, तो इसका आंसर चंद्र होगा। हालांकि ये पूरा नहीं लिखा गया, ऐसे ही कंफ्यूज करता है, ये यूपी पीसीएस का क्वेश्चन है, मतलब पीसीएस के क्वेश्चन ऐसे ही होते हैं। तो चंद्र सिर्फ लिखा है और आपको पकड़ लेना चाहिए था कि चंद्रगुप्त द्वितीय के बारे में ये पूछा है और यही इसका क्या होगा, आंसर होगा। अभी अभी देखें, है ना। अब ये कुव्वत उल इस्लाम बहुत लोगों को कंफ्यूज करेगा, ये भी मैं आपको बता देता हूँ कुछ देर में, ठीक है। देखो अब इसके बारे में क्या बताना था, सबसे पहली बात कि इससे चार चीज़ें पूछे जाते हैं, कुतुब मीनार से रिलेटेड चार कंस्ट्रक्शन के बारे में पूछा जाता है। कौन कौन पूछा जाता है, एक खुद ये कुव्वत उल इस्लाम जो है मॉस्क, ये भी है आपका कुतुब मीनार वाले कॉम्प्लेक्स में। दूसरा कुतुब मीनार के खुद के बारे में पूछा जाता है, तो दो कंस्ट्रक्शन हो गए। तीसरा पूछा जाता है आपका आयरन पिलर, और चौथा, चौथा जो पूछा जाता है, ये चारों ही कहाँ हैं, कुतुब मीनार के कॉम्प्लेक्स में है। और चौथा जो पूछा जाता है ये पूछा जाता है अलाई दरवाज़ा के बारे में, अलाई दरवाज़ा, ठीक है, अलाई दरवाज़ा के बारे में पूछा जाता है। अब ज़रा देख लो, ये अलाई दरवाज़ा जो है ना, ये कहाँ, कौन सा है तो मैं बता देता हूँ। अगर फ़ोटो मैं यहाँ पर इंक्लूड किया रहता ना तो बहुत अच्छे से समझा पाता, और मैं वहाँ खुद ही फ़ोटो खिंचवाया तो उसमें भी आया है। तो कुव्वत उल इस्लाम जो मॉस्क है, इसका जो आ, साउथ साइड का, साउथ साइड का जो मेन गेट है ना, वही है आपका अलाई दरवाज़ा। जाओगे वहाँ तो दिख जाएगा, ये बहुत अच्छे से घूम लोगे आप। तो कुव्वत उल इस्लाम मॉस्क जो है उसका जो दक्षिण साइड का जो मेन गेट है उसी का नाम है अलाई दरवाज़ा, ठीक। तो ये चार चीज़ों के बारे में हमेशा पूछा जाता है और आपको भी ध्यान रखना चाहिए, ठीक है।
चलो, और हाँ एक चीज़ और क्या बताना था इस चंद्र के बारे में, है ना। चंद्र जो थे इन्हीं को विक्रमादित्य कहते थे, है ना, इन्हीं को विक्रमादित्य कहते थे। इस चीज़ बस इतना ही ध्यान रखना है आपको, चार चीज़ों के बारे में ध्यान रखना। देख लो यहाँ जो कुतुब मीनार है उसके बारे में, खुद कुतुब मीनार, दूसरा कुव्वत उल इस्लाम मॉस्क जो है, और इसका जो दक्षिणी साइड का जो मेन गेट है उसको कहते हैं अलाई दरवाज़ा, उसके बारे में भी पूछ लिया जाता है। और चौथा है आपका आयरन पिलर, ठीक। अब ज़रा देख लो, अब ये आयरन पिलर के बारे में पूछा था चंद्रगुप्त द्वितीय के बारे में कि उसके मेमोरी में इसको बनाया गया है। अब ज़रा बात करते हैं आगे, देखो, और हो सकता है चंद्रगुप्त द्वितीय का एक और बदल करके नाम दे देता विक्रमादित्य करके, तो वो भी आप ध्यान में रखोगे कि चंद्रगुप्त जो द्वितीय हैं उन्हीं को कहा जाता था, आ, क्या कहा जाता था, विक्रमादित्य कहा जाता था, ठीक है। अब ज़रा बात करते हैं आगे, देखो 54 नंबर में क्या दिया है, सॉरी यहाँ दिया है the first inscriptional evidence of the sati pratha has found from, मतलब ऐसा कौन सा इंस्क्रिप्शन है जो एविडेंस है किस चीज़ का, उसमें मेंशन किया गया है सती प्रथा के बारे में कि सती प्रथा भी हुआ करता था। तो कौन सा ऐसा फर्स्ट इंस्क्रिप्शनल एविडेंस है, तो ये आपको बताना है कि इसका आंसर क्या होगा। तो इसका आंसर है आपका एरन का इंस्क्रिप्शन। देख लो इसको ऐसे पढ़ना, एरन का इंस्क्रिप्शन, ठीक है। अब ज़रा देखो, तो यहाँ पर ध्यान रखोगे कि सती प्रथा के बारे में फर्स्ट एविडेंस जो मिला है, इंस्क्रिप्शनल एविडेंस जो मिला है, कौन से इंस्क्रिप्शन से मिला है, तो एरन के अभिलेख से मिला है, ठीक है। अब ज़रा देख लो एरन के बारे में पूरा देख लो डिटेल। एरन है क्या, तो एरन है आपका एक स्थान का नाम, एक प्लेस का नाम है। और ये है कहाँ, तो ये एमपी के सागर ज़िले में स्थित है, मध्य प्रदेश के सागर ज़िले में अवस्थित है। कौन सा प्लेस, एरन, और ये इसी के नाम से फेमस है, एरन इंस्क्रिप्शन। अब ज़रा देख लो इस एरन के बारे में, देख लो काम आएगा जो भी मैं पॉइंट बताता हूँ। एरन इंस्क्रिप्शन जो है इसके इर्द गिर्द जो है यहाँ पर वाराह के, वाराह और विष्णु के और नरसिंह के, नरसिंह के क्या हैं, ये तीनों के ही वहाँ पर मंदिर हैं। हालांकि एक तीनों ही एक दूसरे का ही आ, कह सकते हो रूप है। तो यहाँ पर मंदिर है इन तीनों का, वाराह के, विष्णु के, नरसिंह के, ठीक है। अब ज़रा देख लो इस, ये जो है आपका एरन इंस्क्रिप्शन, इसको एक और भी नाम से जाना जाता है। इसको जाना जाता है भानुगुप्त का अभिलेख। क्या जाना जाता है, भानुगुप्त का अभिलेख, ठीक है। तो भानुगुप्त कौन थे भाई, तो भानुगुप्त जो थे वो एक गुप्त शासक थे, मतलब गुप्ता डायनेस्टी के एक शासक थे, ठीक है, रूलर थे। अब सती प्रथा की बात आती है तो सती प्रथा के बारे में क्यों बताया गया है इसमें, तो मैं एक चीज़ और बता देता हूँ। ये जो भानुगुप्त थे ना, इनके मंत्री हुआ करते थे, उनके मंत्री का नाम था गोपराज। ध्यान रखोगे ये सब कहानियाँ तो शायद काम आ जाए किसी एग्जाम में। तो इनके एक मंत्री थे गोपराज, है ना, बहुत ही मतलब आ, कह सकते हो कि बहुत ही प्रिय इसके थे ये, आ, मतलब मंत्री थे। अब क्या हुआ कि एक युद्ध में ये मारे गए। कौन मारे गए? भानुगुप्त जो थे रूलर, उनके जो मंत्री थे गोपराज, वो मारे गए। और जब ये मारे गए तो इनको जब दफनाने, मतलब जब जलाया गया इनको, तो उसी के टाइम में उनकी जो पत्नी थी, गोपराज की जो पत्नी थी, वो सती हो गई थी, मतलब आग में कूद गई थी। तो इसी के कारण क्या है, एरन का जो सती अभिलेख है इसलिए फेमस है, ठीक है। एरन का जो अभिलेख है इसको किस नाम से और जाना जाता है? भानुगुप्त का अभिलेख, ठीक है। और सती अभिलेख से भी ये काफ़ी ज़्यादा फेमस है, सती अभिलेख के नाम से भी ये फेमस है, ठीक है। एरन का सती अभिलेख और फिर एरन का इंस्क्रिप्शन। तो बस यही कहानी है इसके बारे में, सती प्रथा के बारे में और एरन इंस्क्रिप्शन के बारे में। बस आपको दो नाम याद रखने हैं, भानुगुप्त और गोपराज। भानुगुप्त कौन थे? तो भानुगुप्त थे गुप्त रूलर थे एक, और इन्हीं के थे एक मंत्री गोपराज, जिनके मतलब कह सकते हो कि वीर गति जब ये प्राप्त हो गए तो उनकी पत्नी सती हो गई थी उसी वक्त, ठीक है। अब हाँ, तो यही है कि इतिहास में पहली बार जो सती होने का प्रमाण मिलता है यहीं से मिलता है, एरन इंस्क्रिप्शन से। चलिए आगे बढ़ते हैं। फिफ्टी फिफ्थ नंबर में दिया है कि Eran inscription is associated with which ruler. तो अभी अभी बताया है ना, अभी अभी क्या बताया आपको कि एरन का इंस्क्रिप्शन कौन से राजा से बिलोंग करते हैं, तो वो भानुगुप्त से बिलोंग करते हैं। कहीं दिया है Bhanugupta, D number option correct है इसका आंसर, ठीक है। अब जरा देखो फिफ्टी सिक्स नंबर, यहाँ पर दिया है Ravikriti. Ravikriti composer of Aihole Prashasti inscription was the court poet of which Chalukya ruler. अभी अभी देखे थे हम लोग हरिसेन के बारे में, है ना, और इलाहाबाद प्रशस्ति के बारे में देखे थे, प्रयाग प्रशस्ति जिसको कहते हैं, उसके कंपोजर कौन थे, तो उसके कंपोजर हरिसेन थे, है ना। ये सारी बातें हम लोग देखें। लेकिन यहाँ पर पूछे हैं एक, पूछा गया है एक नए व्यक्ति के बारे में, रविकृति। अगर नहीं जानते हो, मतलब मैं इस ये सोच करके पढ़ा रहा हूँ कि आप लोग बहुत चीज़ों को नहीं जानते हो, ये सोच करके, ठीक है। हालांकि बहुत लोगों ने कहानी को सुना होगा, नहीं भी सुने होगा, तो मुझे लगता है कि आ, सारे क्वेश्चन को करते करते ही ऐसे ही सुनते सुनते आपको सारी कहानियाँ भी याद हो जाएंगी, ठीक है। तो देख लो, यहाँ पर पूछा है रविकृति के बारे में कि कौन से चालुक्यन रूलर के ये कोर्ट पोएट थे, मतलब दरबारी कवि थे। तो इसका आंसर होगा आपका पुलकेसिन सेकंड के बारे में। पुलकेसिन फर्स्ट भी दिया है, पुलकेसिन सेकंड भी दिया है। तो ध्यान रखना कि रविकृति जो थे वे पुलकेसिन सेकंड के कोर्ट पोएट थे, ध्यान रखोगे। अब जरा बात करते हैं कि ये किस किस लिए पूछा है, क्वेश्चन में ही दे रखा है। ऐहोल ऐहोल प्रशस्ति इंस्क्रिप्शन जो है इसको कंपोज किया था किसने, रविकृति। कंपोज का मतलब उन्होंने ही ये जो भी सेंटेंस वहाँ पर लिखा है ये इनके ही कहने पर लिखा गया, और वो सेंटेंस को जो दे, दिए थे, बनाए थे, लिखे थे, वो इन्होंने लिखा था रविकृति। हालांकि कोई कारीगर लिखा होगा, लेकिन दिया हुआ सेंटेंस इनका था, ठीक है, लाइन इनके थे।
अब जरा देख लो, ऐहोल अभिलेख जो है वो चालुक्य राजवंश से संबंधित है, ये भी ध्यान रखना। चालुक्य राजवंश है ना, तो चालुक्यन रूलर कौन थे उस टाइम, पुलकेशिन सेकेंड। अब जरा एक चीज़ इसके बारे में और क्या जानना था, देखो अब ये भी जानो कि सबसे पहला क्वेश्चन आपके दिमाग में अराइज होना चाहिए कोई भी प्रशस्ति के बारे में पूछे तो, वो है कौन से स्थान में, कौन से प्लेस से बिलोंग करता है। तो ये कर्नाटक के आ, कह सकते हो, हाँ ये कर्नाटक में है, बस इतना ध्यान रखो कि ये कर्नाटक में अवस्थित है, ठीक है। और ऐहोल भी आपका एक प्लेस का नाम है, ऐहोल भी आपका एक प्लेस का नाम है। और कई बार आपसे पूछ सकता है एक चीज़ और कि ये जो ऐहोल है ना, ऐहोल इंस्क्रिप्शन है, ये कहाँ पर अवस्थित है, तो किस मंदिर में अवस्थित है, अगर ऐसा पूछ दे तो ध्यान रखना उसका नाम है मेगुती मंदिर, मेगुती मंदिर, ठीक है। मेगुती मंदिर में अवस्थित है कौन, ऐहोल प्रशस्ति इंस्क्रिप्शन, ध्यान रखोगे। अब जरा देख लो इसमें किस चीज़ के बारे में डिस्कस किया गया है, ये भी ध्यान रखो। ऐहोल प्रशस्ति इंस्क्रिप्शन जो कर्नाटक में है, मेगुती मंदिर में है, इसमें किसके बारे में लिखा गया है, तो पुलकेशिन जो सेकंड थे, पुलकेशिन सेकंड जो थे वो हर्षवर्धन को हरा देते हैं। हर्षवर्धन को जब हरा देते हैं तो उसी के बारे में डिस्कस किया गया है, इसमें लिखा गया है कि हर्षवर्धन की पराजय का जो पूरा डिस्क्रिप्शन है, वर्णन है, वो किया गया है ऐहोल प्रशस्ति इंस्क्रिप्शन में। अब ज़रा बात करते हैं आगे, देख लो नेक्स्ट में दिया है which has given information about struggle between Harsha and Pulakeshin second. देखो वही क्वेश्चन आ गया कि हर्षा को हरा देते हैं पुलकेशिन सेकेंड, ये कौन से इंस्क्रिप्शन में बताया गया है, तो ये बताया गया है ऐहोल इंस्क्रिप्शन में। और ऐहोल इंस्क्रिप्शन है कहाँ, तो कर्नाटक में, ठीक है। अब ज़रा बात करते हैं और कौन से वंश से बिलोंग करता है, तो चालुक्य डायनेस्टी से, ठीक। अब ज़रा देख लो 58 नंबर यहाँ पर क्या दिया है, the name of the poet Kalidas has mention in. अब कालिदास के बारे में पूछा कि कालिदास जो पोएट थे वो कौन से प्रशस्ति में, कौन से इंस्क्रिप्शन में क्या थे, इनका नाम मेंशन है, तो इसका भी आंसर आपका होगा ऐहोल इंस्क्रिप्शन। तो ऐहोल इंस्क्रिप्शन पे ही नाम है मेंशन कालिदास का, ठीक है। अब जरा देखो फिफ्टी नाइन्थ नंबर क्वेश्चन पूछा है, who introduce the tradition of inscription that begins with historical preface. अब देखो कितना स्टैंडर्ड और मस्त क्वेश्चन पूछा है, ये भी आखिर किसी के दिमाग में उपजा होगा कि कौन सा ऐसा जो, जो ये ट्रेडिशन चला है History के बारे में बताने का, जो ट्रेडिशन चला है कि हमें किसी शिला के ऊपर, मतलब शिला बोले तो पत्थर के ऊपर लिखना है, मेंशन करना है, कोई पिलर के ऊपर लिखना है, मेंशन करना है, कोई भी History की बातें हैं, कोई भी हिस्टोरिकल घटना घटी है उसके बारे में, तो फर्स्ट टाइम किसने इंट्रोड्यूस किया होगा ऐसा, ये पूछा है, ठीक। तो इसका आंसर होगा आपका राज राजा प्रथम। इसका आंसर क्या है, राज राजा प्रथम। अब ये राज राजा प्रथम कौन थे भाई, तो ये थे चोल वंश के एक राजा, चोल वंश के एक राजा थे, जिसके बारे में कभी मैं बाद में पढ़ाऊंगा ये वंश, तो पूरा डिटेल बता दूंगा इनके बारे में, ठीक है। और चोल वंश के बारे में भी बता दूंगा कि कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, किस तरीके के क्वेश्चन पूछते हैं एग्जाम्स में, ठीक है।
तो यहाँ पर ध्यान रखना कि ये चोल वंश के एक शासक थे राज राजा प्रथम, इन्होंने ही इंट्रोड्यूस किया था इस ट्रेडिशन को कि इंस्क्रिप्शन में हिस्टोरिकल प्रीफेसेस को क्या किया जाए, मेंशन किया जाए। क्लियर है यहाँ तक? सिक्सटीएथ नंबर देखो क्वेश्चन क्या पूछा है। यहाँ पर पूछा है the detailed information of activities of Mahasabha has found in an inscription which got from, which got from the place. अब यहाँ पर क्या पूछा है देखो, यहाँ पर पूछा है कि कौन ऐसा इंस्क्रिप्शन है यहाँ पर ये चारों ऑप्शन में जहाँ पर मेंशन किया गया है एक्टिविटीज़ ऑफ महासभा। महासभा का मतलब अगर देखें, आ, हम अगर कहें इसको तो आ, कह सकते हैं विलो विलेज डेमोक्रेसी के बारे में। देखो विलेज डेमोक्रेसी के बारे में, ठीक है, या फिर आप कह सकते हो विलेज डेमोक्रेसी या फिर विलेज असेंबली जिसको ग्राम सभा के भी नाम से जाना जाता था, है ना। तो इसके बारे में पूछा है कि ग्राम सभाएं होती हैं और हुआ करती थी पहले, तो उसके बारे में बता रहा है कि कौन से इंस्क्रिप्शन में इस तरीके की बातें मेंशन है जिसमें विलेज डेमोक्रेसी के बारे में बताया गया है। तो इसका आंसर होगा आपका उत्तर मेरूर इंस्क्रिप्शन। इसका ऑप्शन नंबर ये करेक्ट आंसर है, उत्तर मेरूर इंस्क्रिप्शन। और ये भी उत्तर मेरूर इंस्क्रिप्शन जो है ये भी बिलोंग करता है आपका चोल डायनेस्टी से, चोल वंश से, ठीक है। जैसे इसके पहले था हाँ, कि किसने शुरू किया था तो राजराजा प्रथम ने, और राजराजा प्रथम चोल वंश से बिलोंग करते थे और यही चोल वंश से रिलेटेड है। कौन? उत्तर मेरूर इंस्क्रिप्शन, ध्यान में रखना है आपको, ठीक है। अब बात करते हैं हम लोग सिक्सटी फर्स्ट नंबर क्वेश्चन में। देखो क्या पूछा गया है, यहाँ पूछा है अब कॉइन्स के बारे में पूछा है, देख लो, आपको अच्छे से ध्यान रखना होगा, दो तीन कंफ्यूजिंग चीज़ें हैं यहाँ पर, समझ जाओगे पढ़ते पढ़ते। यहाँ पर दिया when the coins appeared first in India, coins कौन से बीसी में अपीयर हुआ है ये आपसे पूछा है क्वेश्चन को। तो इसका आंसर है first number option correct answer है कि सिक्स हंड्रेड बीसी में फर्स्ट टाइम अपीयर हुआ इंडिया में कॉइन्स का चलना, ठीक है। अब देख लो, अब ये जो कॉइन्स हुआ करते थे जो 600 बीसी में ये जो कॉइन्स हुआ करते थे या तो ये कॉपर के होते थे या फिर सिल्वर का, ठीक है, सिल्वर और कॉपर का हुआ करता था, और जिसे पन्ना कहा जाता था, जिसे पन्ना कहा जाता था, पन्ना नहीं, पन्ना जो रत्न होता है जो हम अंगूठी में पहनते हैं वो नहीं, ये पन्ना है, ठीक। तो पन्ना कहा जाता था, ये भी क्वेश्चन हो सकता है आपसे पूछ लिया जाए, ठीक है। अब ये जो कॉइन्स थे उस टाइम, फर्स्ट कॉइन्स जो थे ये पंच मार्क्ड थे, पंच मार्क्ड, पंच मार्क्ड थे। इसके बेसिस पर भी क्वेश्चन यूपीएससी में शायद पूछा गया है। तो देखो पंच मार्क्ड थे, इस चीज़ को भी आपको ध्यान में रखना है। अब ये जो 600 बीसी में इस तरीके के कॉइन्स चले वो कौन से एरिया में चले होंगे ये भी है। तो महाजनपद के बारे में आप लोग पढ़े हैं, है ना, 16 महाजनपदास के बारे में, और कौन से एरिया में है वो, आ, वो मतलब पनपा था ये महाजनपद, तो नॉर्थ इंडिया में जो गंगा के प्लेन हुआ करते थे उस टाइम, तो वहाँ पर, ठीक है। तो आ, कह सकते हो इंडो गैंगेटिक प्लेन में, तो एक आपके दिमाग में इमेज क्रिएट हो रहा होगा कि कौन से एरिया की बातें कही जा रही हैं ना। मगध के बारे में सुने होंगे आप, मगध साम्राज्य के बारे में, तो वही सारे एरिया में फर्स्ट टाइम अपीयर हुआ था कॉइन्स 600 बीसी में, और उसको क्या कहा जाता था? पन्ना कहा जाता था। इस चीज़ को भी ध्यान रखना। पंचमार्क हुआ करता था। पंचमार्क कहने का मतलब है कि उस पर कुछ मुहर लगाया जाता था, उसमें थोड़ा सा होल बन जाता था, ठीक है, छोटा सा, उसको कहते हैं पंचमार्क। अब देखो सिक्सटी सेकेंड नंबर में पूछा है कि द ओल्डेस्ट कॉइन्स, यही वाले कॉइन्स के बारे में जो इसके पहले क्वेश्चन था सिक्सटी फर्स्ट नंबर में, उसके बारे में पूछ रहा है कि the oldest coins of India are accepted, किस तरीके के कॉइन्स थे जो एक्सेप्ट किए गए थे? तो पंच मार्क्ड कॉइन्स, यही इसका आंसर होगा। सिक्सटी सेकेंड नंबर का ये नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा। फिर यहाँ पर first of all who introduced gold coins in India, gold coins को जो इंट्रोड्यूस किया गया इंडिया में वो किसने किया? तो इसका ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर कुषाण दिया है, शक दिया है, गुप्ता, इंडो बैक्ट्रियन। इसका आंसर होगा इंडो बैक्ट्रियन, ठीक है। तो इंडो बैक्ट्रियन ही थे जो फर्स्ट टाइम इंट्रोड्यूस किए थे गोल्ड के कॉइन्स के को, है ना, सोना के कॉइन्स को इंडिया में। कौन किया था? इंडो बैक्ट्रियन। अगर यहाँ पर इंडो बैक्ट्रियन के जगह पर इंडो ग्रीक भी रहता, इंडो बैक्ट्रियन के जगह पर इंडो ग्रीक भी रहता तो भी आपका करेक्ट आंसर होता। दोनों लग ऑलमोस्ट सेम चीज़ है, ठीक है। अब जरा देखो बैक्ट्रियन कहा किसको गया है, इंडो बैक्ट्रियन कहा किसको गया है? ये जो बैक्ट्रियन है ना, ये कहा गया है, मतलब अभी जो आधुनिक काल के जो तजबेकिस्तान है, उज्बेकिस्तान है, तो उस वाले एरिया के लोगों को ही कहा गया है बैक्ट्रियन, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान रखना, उज्बेकिस्तान, तजबेकिस्तान जो है वो उधर के एरिया वाले जो लोग हैं उसको कहा गया है बैक्ट्रियन। अब ज़रा देख लो, यहाँ आपको ध्यान में क्या रखना है। क्वेश्चन यहाँ पूछा है कि फर्स्ट टाइम इंडिया में गोल्ड कॉइन्स को किसने इंट्रोड्यूस किया, तो इंडिया में इंडो बैक्ट्रियन और फिर इंडो ग्रीक, इंडो ग्रीक, ठीक है, ये दोनों में कोई भी आपका करेक्ट हो सकता है। दो तीन बातें और ध्यान में रखना आप लोग कि लार्ज स्केल पर इंडिया में गोल्ड कॉइन्स को किसने इंट्रोड्यूस किया। लार्ज स्केल पर, यहाँ सिर्फ था गोल्ड कॉइन को किसने इंट्रोड्यूस किया। अगर पूछ दे लार्ज स्केल और ये वाला वर्ड वहाँ पर रहे लार्ज स्केल बहुत भारी मात्रा में, तो इसका आंसर होगा आपका कुषाण, ठीक है। कुषाण के जो किंग्स हुआ करते थे, कुषानास, कुषाण के बारे में डिटेल में बता चुका हूँ, है ना, कौन से एरिया में थे, कैसे थे, कहाँ से आए थे, तो इसी को भी ध्यान रखना। एक और वर्ड अगर पूछ ले कि प्योरेस्ट गोल्ड कॉइन्स जो है उसको किसने इंट्रोड्यूस किया, तो उसका भी आंसर होगा कुषाण। और लार्ज स्केल की भी बातें करें तो वो भी होगा क्या, कुषाण। लेकिन यहाँ पर कंफ्यूजिंग वाली बात मैं क्या बोल रहा था, ध्यान देना, अगर लार्ज स्केल की बात कहे, लार्ज स्केल की बात कहे तो इसका आंसर हो जाएगा कुषाण, ठीक। गोल्ड कॉइन्स की बात कह रहा हूँ, गोल्ड कॉइन की बात कह रहा हूँ।
और अगर यहाँ पर रहे फर्स्ट गोल्ड कॉइन्स तो ये तो इंडो बैक्ट्रियन और इंडो ग्रीक हो गया। अगर रहे मैक्सिमम, यहाँ पर लार्ज था, यहाँ पर है maximum gold coins. Maximum gold coins के बारे में अगर पूछते, वर्ड पे जाना, लार्ज स्केल है तो कुषाण होगा, मैक्सिमम गोल्ड कॉइन्स है तो गुप्ता पीरियड के, गुप्ता पीरियड में क्या किया गया, आ, बहुत ज़्यादा ये बनाया गया मैक्सिमम गोल्ड कॉइन्स। अगर मैक्सिमम गोल्ड कॉइन्स रहे तो गुप्ता पीरियड होगा, लार्ज स्केल की बात कहें तो कुषाण वंश होगा। ठीक है, बस इतनी सी बातें आपको ध्यान में रखनी है। आगे देखो फिर क्या है 63 नंबर में, first, first of all who introduce gold coins in India, तो इंडो बैक्ट्रियन, अभी अभी देखे है ना, इंडो ग्रीक और फिर इंडो बैक्ट्रियन। फिर यहाँ पर among the following who issued the purest gold coins, तो प्योरेस्ट की बातें अभी मैं बता दिया है ना, तो प्योरेस्ट की बात कहें तो भी अब क्या समझना है आपको, आ, कुषाण। ठीक है, तो इसका भी आंसर ऑप्शन नंबर ये होगा, कुषाण। अब ज़रा बात करते हैं आगे, देखो हाँ कुषाण, कुषाण के बारे में देख लो, कुछ और मैं डिटेल बता देता हूँ। कहाँ गया कुषाण, कुषाण वंश के बारे में ज़रा देख लो। कुषाण वंश अगर क्वेश्चन में पूछ ले कि इंडिया में कुषाण वंश की स्थापना किसने किया, तो इसका आंसर होगा कुजुल कदबिसेस। देख लो, लिख देता हूँ, इंग्लिश में तो कुजुल को कुजुला लिखते हैं, कुजुला कदपिसेस, कदपिसेस। ठीक है, ये क्या किए थे, एक ऐसे राजा थे जो इंडिया में कुषाण वंश की स्थापना किए थे। अगर पूछ दे कि कुषाण वंश के सबसे महान राजा कौन थे, सबसे ग्रेट किंग कौन थे, तो कनिष्क थे। उस किंग का नाम है कनिष्क, जिसके बारे में हम लोग कई बार पढ़ चुके हैं। और कनिष्क के बारे में अगर बात आती है तो आप देखते हो कि एक कैलेंडर की ये क्या किए थे, शुरुआत किए थे, कब किए थे, तो 78 एडी में, है ना, 78 एडी में। कौन से कैलेंडर, तो उस कैलेंडर का नाम दिया गया, कौन सा कैलेंडर, शक संवत, शक कैलेंडर, है ना, शक संवत। इस ये सारी बातें मैं पढ़ा चुका हूँ जो कुषाण से बिलोंग करता है, कुषाण बिलोंग करते हैं, कुषाण, कुषाण कह रहा हूँ मतलब कनिष्क, कुश, कनिष्क जो है वो बिलोंग करते हैं कुषाण वंश से। कुषाण वंश की स्थापना इंडिया में पहली बार किसने किया, तो कुजुल कद, कदपिसेस। अच्छा, एक चीज़ और कनिष्क से रिलेटेड आता है कि फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल जो है ये जो है किसके शासनकाल में कंडक्ट कराया गया था, तो फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल कहाँ किया गया था, कुंडलवन में। कुंडलवन कहाँ है, कश्मीर में। कब कराया गया, तो 100 एडी में। किसके शासनकाल में, कनिष्क के शासनकाल में। इतनी सारी बातें थी इसमें। लोकेशन ऑफ कुषाण किंगडम जो अगर कहें इंडिया में लोकेशन क्या था, तो नॉर्थ इंडिया में था, खास करके कश्मीर वाले एरिया में, और पाकिस्तान में भी था, अफगानिस्तान में भी था। ठीक है, तो लोकेशन के हिसाब से आप समझ पा रहे होंगे कि कुषाण किंगडम जो है कहाँ फला फुला होगा।
अब ज़रा बात करते हैं, देखो 65 नंबर में पूछा क्या है। यहाँ पूछा था mostly coins of Satavahanas time were made of which metal. Satavahana के टाइम में जो मेटल, मतलब सातवाहन वंश जो है उसमें जो मेटल को बनाया गया, मेटल में बोल रहा हूँ यार, मतलब जो कॉइन्स बनाए गए थे वो कौन से मेटल के थे, तो वो थे आपके लेड के बने हुए, यानी शीशे के बने हुए। ये जो शीशा आप लोग देखते हो वो नॉर्मल वाला शीशा नहीं, मेटल है ये, है ना, मेटल लेड। तो लेड से, लेड का आप लोग बताओगे क्या होता है, पीबी होता है ना, पीबी, मतलब इसका केमिस्ट्री में अगर आप लोग पढ़ते होगे तो आपको पता चला होगा कि इसका जो शॉर्ट में हम लोग लिखते हैं पीबी, है ना, सिंबल इसका पीबी होता है। अब ज़रा देखो, कोई एटॉमिक नंबर मुझे बता दो, चलो ये मैं पूछने वाला था लेकिन अब मैं ये बता चुका हूँ, तो एटॉमिक नंबर आप मुझे बता दोगे कि कितना होता है लेड का, कमेंट में, ठीक है। अब ज़रा बात करते हैं देखो किसके बारे में। अब हम लोग बात करते हैं सातवाहन वंश के बारे में। ये सातवाहन वंश जो है ये कहाँ पर फला फूला था, इस चीज़ के बारे में ज़रा देख लो। तो आंध्र प्रदेश और महाराष्ट्र में, ठीक, ध्यान रखना, महाराष्ट्र के एरिया में और आंध्र प्रदेश के एरिया में। अब ज़रा देख लो, ये भी याद रखो, कई बार इस घुमा के पूछ दिया जाए कि कौन से नदियों के किनारे फला फूला था, तो गोदावरी और कृष्णा नदी के किनारे फला फूला था। ये मैं इसलिए बता रहा हूँ ताकि आपके दिमाग में एक इमेज सेट हो जाए कि सातवाहन की बातें आए तो आपका दिमाग भारत के मानचित्र पर अगर जाए, है ना, तो कौन से एरिया में जाना चाहिए, ठीक है। तो इसलिए मैं बोला, तो समझ गए कि महाराष्ट्र और इधर आंध्र प्रदेश वाले एरिया में आपका दिमाग चला जाए, ठीक। अब मतलब आपका दिमाग रिलेट कर पाएगा चीज़ों को, इसलिए मैं लोकेशन को अक्सर बताने की कोशिश करता हूँ। और ज़रा देख लो, इस वंश जो है, ये जो सातवाहन वंश है, इसको एक और नाम से जाना जाता है, उसको कहा जाता है आंध्र वंश। इसको जाना जाता है आंध्र वंश के नाम से, ठीक है। और कौन सी बातें जानना है आपको, देख लो। हाँ, सातवाहन वंश की स्थापना किस तरीके से किया गया और कब किया गया, ये भी पूछ सकता है कि कब किया गया, तो सिक्सटी बीसी में किया गया भाई। कौन किया है, तो एक व्यक्ति थे सिमुक नाम के, एक व्यक्ति थे, उसका नाम था सिमुक। क्या नाम था? सिमुक नाम था। अब ये बंदा करता क्या है सिमुक नाम का व्यक्ति? कण्व वंश के बारे में सुने हो आप लोग, कण्व वंश, ठीक है। तो कण्व वंश के एक राजा थे सुशर्मा, एक राजा थे सुशर्मा नाम के, ठीक है। कण्व वंश के एक राजा थे सुशर्मा, इसकी हत्या कर देते हैं ये भाई साहब सिमुक नाम के व्यक्ति। कब? सिक्सटी बीसी में। और सिक्सटी बीसी में हत्या करके खुद को राजा घोषित कर देते हैं और अपने नए वंश का नाम दे देते हैं सातवाहन वंश, ठीक है। यही इसकी स्टोरी है और कुछ बात नहीं है। अब हाँ, एक चीज़ और पूछा जाता है, इससे रिलेटेड एक और क्वेश्चन पूछा जाता है कि सातवाहन किंगडम के, सातवाहन वंश के जो सबसे प्रतापी राजा थे, सबसे शक्तिशाली राजा थे, वो कौन थे? तो ये थे इसके तेईसवें नंबर के एक राजा हैं, तेईसवें नंबर के, उसका नाम है गौतमी पुत्र सतकर्णी। जरूर सुने होंगे आप इसका नाम, गौतमी पुत्र, लिख देता हूँ यहाँ, गौतमी पुत्र सतकर्णी, तो इस तरीके से भी आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि सातवाहन वंश के सबसे जो शक्तिशाली राजा थे वो कौन थे? गौतमीपुत्र सतकर्णी, और ये तेईसवें नंबर के राजा थे, ठीक है। और इसकी स्थापना किसने किया? तो सिमुक नाम के व्यक्ति ने किया। किसको हराकर? तो कण्व वंश के सुशर्मा नामक राजा को हराकर सिक्सटी बीसी में। बस इतनी सी बातें हैं। और एक चीज़ और भी पूछ सकता है कि सातवाहन वंश, सातवाहन वंश के बारे में डिटेल में कौन से पुराण में मिलता है, सबसे ज़्यादा डिटेल कौन से पुराण में मिलता है। अब यहाँ पर इसको मिटा देता हूँ, है ना, कहानी तो सेट हो गया होगा दिमाग में कुछ कुछ। तो सातवाहन वंश के बारे में डिटेल कहाँ से मिलता है? तो मिलता है मत्स्य पुराण में। टोटल कितने पुराण है भाई? अठारह पुराण है ना, उसमें से मत्स्य पुराण और वायु पुराण, दो पुराणों में बहुत ज़्यादा जिक्र है सातवाहन वंश के बारे में। क्लियर? अब जरा आगे बढ़ते हैं। देखो यहाँ पर दिया among the following who issued the gold coins at large scale. अभी भी बताया था कि लार्ज स्केल जैसे ही आ गया आपके दिमाग में घूमना चाहिए। क्या घूमना चाहिए? कुषाण रूलर्स। तो कुषाण रूलर्स इसका आंसर है। कुषाण के रूलर ने लार्ज स्केल पर गोल्ड कॉइन्स को इंडिया में इंट्रोड्यूस किया है, ठीक है। अगर मैक्सिमम की बातें आए तो मैक्सिमम जान लो गुप्ता पीरियड में मैक्सिमम गोल्ड कॉइन्स के बारे में पूछ लिया जाए तो आपको आंसर देना है गुप्ता पीरियड। और अगर फर्स्ट गोल्ड कॉइन्स दिया है तो इंडो बैक्ट्रियन या फिर इंडो ग्रीक, इसके बारे में ऑलरेडी बता चुका हूँ, है ना। <clears throat> अब जरा देखो, थोड़ा सा सांस ले लूँ अच्छे से। देखो भाई सिक्सटी सेवन नंबर में, सिक्सटी सेवेंथ नंबर में दिया है द मैक्सिमम गोल्ड कॉइन, आ गया क्वेश्चन है ना, the maximum gold coins has been issued in which period. तो ये गुप्ता पीरियड में इशू किया गया था मैक्सिमम गोल्ड कॉइन्स, तो बी नंबर इसका ऑप्शन करेक्ट होगा, ठीक। अब जरा देख लो, गुप्ता पीरियड आ गया इसका। अच्छा अब आगे देखो 68 नंबर में क्या बोला है, among the following from which place the Roman coins have been found. Roman coins मिला है कौन से प्लेस में? रोमन मतलब समझते हो, रोमन का मतलब है कि प्राचीन रोम के जो व्यक्ति थे, रोमन लोग जो थे वो भारत में आए होंगे किसी ट्रेड को लेकर के, है ना, मतलब व्यापार को लेकर के, तो कहीं ना कहीं अपने सिक्के को छोड़ गए होंगे, है ना। तो वही बोल रहा है यहाँ पर कि रोमन के जो कॉइन्स थे वो कौन से प्लेस से मिला है, तो ये मिला है 68 नंबर का, इसका आंसर होगा क्या है ये, अरिकमेडु, है ना, अरिकमेडु नामक स्थान से मिला है। अब देख लो अरिकमेडु नामक जो जगह है ये कहाँ है, इसको जानना जरूरी है, है ना। एडू मेडू ऐसे करके अगर आपको नाम सम, सुनने में आए तो समझ जाना ये तमिलनाडु से बिलोंग करता होगा, है ना, उधर ही ज़्यादा ऐसे वर्ड के, को यूज़ करते हैं। तो वर्तमान का जो पुदुचेरी है, पुदुचेरी को पहले बोला जाता है पौंडीचेरी, है ना। तो पौंडीचेरी से कुछ ही दूर, मतलब चार से पाँच किलोमीटर की दूरी पर एक जगह है और वो बिल्कुल ही आर्कियोलॉजिकल साइट है, मतलब पुरातात्विक स्थल है वो, और उसी स्थल का नाम है अरिकमेडु, ठीक है। तो अरिकमेडु से ही मिला है आपका क्या, रोमन कॉइन्स। अब यहाँ से ही क्यों मिला है, तो ये भी पूछ पूछ सकता है आपसे कि अरिकमेडु आखिर क्यों फेमस है। पहली बात तो ये है कि ये पुरातात्विक स्थल है, यानी आर्कियोलॉजिकल साइट है। दूसरा चीज़ है कि ये प्राचीन रोमन रोमन लोगों का एक व्यापारिक केंद्र था। भारत और रोम के बीच का एक व्यापारिक केंद्र हुआ करता था अरिकमेडु, मतलब इसी स्थान पे आया करते थे नाव के थ्रू, है ना। तो इस चीज़ को ध्यान में रखना। और अरिकमेडु है कहाँ? तो पुदुचेरी से कुछ ही दूरी पर स्थित है। ये क्लियर हो गया आपका। देखो सिक्सटी नाइन्थ नंबर में क्या दिया है, Bhimbetka is famous for. Bhimbetka किस लिए फेमस है? तो सबसे पहली बात जान लो कि भीमबेटका जो है ये है कहाँ, है ना। प्लेस का नाम आपके दिमाग में क्लियर होना चाहिए। तो ये एमपी के रायसेन, एमपी यानी मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में है, ठीक। तो ध्यान में रखना, मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में है भीमबेटका नामक एक स्थान। अब देख लो, ये इसलिए फेमस है क्योंकि यहाँ पर बहुत ज़्यादा ज़्यादा केव पेंटिंग्स मिले हैं। केव मतलब गुफा में, है ना, गुफा में बहुत ज़्यादा भिन्न भिन्न प्रकार के अद्भुत चित्र बनाए हुए मिले हैं प्राचीन काल के, है ना। मतलब बहुत ही अच्छा से वहाँ पर कलाकृतियाँ की गई हैं, मतलब बहुत पुराने लोगों के थ्रू। मतलब 600 से भी अधिक यहाँ पर गुफाएं मिली हैं। सबसे पहली बात जान लो कि इस प्लेस पर भीमबेटका में बहुत 600 से अधिक गुफाएं मिली हैं, जिसमें भिन्न भिन्न प्रकार के क्या है, अच्छे अच्छे चित्र बनाए गए हैं, केव पेंटिंग्स मिले हैं, इसलिए ये फेमस है। ए नंबर ऑप्शन करेक्ट है, केव पेंटिंग्स के लिए भीमबेटका फेमस है। अब सेवेंटी नंबर में देखो, यहाँ पर बोला by which name Burma was known to the people of ancient India. प्राचीन भारत के, प्राचीन भारत के लोगों द्वारा बर्मा को किस नाम से जाना जाता था उस टाइम? तो उस टाइम जाना जाना जाता था स्वर्ण द्वीप के नाम से, स्वर्ण द्वीप के नाम से जाना जाता था, ठीक है। अब जरा बात करते हैं, देखो मतलब पुराना नाम तो इसका था बर्मा, बर्मा का नवीनतम नाम है म्यांमार, है ना। लेकिन प्राचीन भारत के लोगों, लोग क्या कहते थे इसको? स्वर्ण द्वीप। मतलब हो सकता है वहाँ पर सोना ज़्यादा मात्रा में मिला होगा, इसलिए वहाँ के आ, मतलब बर्मा को जाना गया, आ, कहा जाता होगा स्वर्ण द्वीप। अब देखो सेवेंटी फर्स्ट नंबर यहाँ पर पूछा है in which country is the Angkor Wat temple located. Angkor Wat का टेम्पल बहुत ज़्यादा फेमस है और कौन से कंट्री में है? तो ये है आपका कंबोडिया में। बहुत फेमस क्वेश्चन है, ऑलमोस्ट सारे ही एग्जाम में पूछे गए हैं, मुझे लगता है रेलवे में पूछा गया है, सीजीएल में पूछा गया है और बहुत सारे पीसीएस के एग्जाम में पूछा गया है। तो देख लो, ये जो है अंकोर वाट टेम्पल, ये है कंबोडिया नामक कंट्री में, ये भी जान गए आप। दूसरी बात कि अगर पूछ दे कंबोडिया ना पूछे, अगर इसका स्थान का नाम पूछ दे, छोटा सा स्थान का नाम, तो ये कौन से प्लेस में है? तो कंबोडिया के सिमरिप शहर में है, सिमरिप शहर में है ये कौन? ये अंकोर, अंकोर वाट टेम्पल, ठीक है। तो सिम सिमरिप शहर बोल देता हूँ ना, तो सिमरिप, ठीक है, सिमरिप नामक शहर में है। अब ज़रा देखो इसके बारे में आपको क्या ध्यान देना है। हम्म, कौन से भगवान को डेडिकेटेड है ये, इस चीज़ को भी ध्यान में रखो। कौन से भगवान को डेडिकेटेड है, तो अंकोर वाट टेम्पल जो है ये विष्णु भगवान को समर्पित है। और वहाँ के शायद जो राष्ट्रीय ध्वज है उसमें भी इस मंदिर को शायद दर्शाया गया है, या फिर वहाँ के करेंसी कोई नोट में दर्शाया गया है शायद, आप, आप लोग चेक कर लेना। अब ज़रा देखो यहाँ पर क्या है, और सेवेंटी सेकेंड नंबर देखो, पूछा what is the language of Pliny's original work the natural history. अब ये नेचुरल हिस्ट्री एक बुक का नाम है जो प्लिनी नामक एक व्यक्ति ने लिखा है। ये कौन सा लैंग्वेज में है, तो ये लिखा गया है आपका लैटिन में, और इसका option number B correct answer है लैटिन, ठीक है। और ये एंशिएंट हिस्ट्री के बारे में काफ़ी ज़्यादा जानकारी देता है इसका बुक जिसका नाम है नेचुरल हिस्ट्री। किसने लिखा है, प्लिनी ने लिखा है। सेवेंटी थर्ड नंबर देखो क्या पूछा यहाँ पर। यहाँ पूछा कि Chachnama, Chachnama is the history of Sindh and was originally written in, कौन से लैंग्वेज में ओरिजिनली लिखा गया है चचनामा को। तो चचनामा एक हिस्ट्री की बुक है, है ना, जिससे बहुत ज़्यादा एंशिएंट हिस्ट्री के बारे में पता चलता है। तो ये लिखा गया है पर्शियन लैंग्वेज में, इसका आंसर होगा पर्शियन लैंग्वेज। और आपके बुक में दे रखा है अरेबिक लैंग्वेज आंसर में, जो कि गलत दिया है। इसका आंसर क्या होगा, आप अपने बुक में करेक्ट कर लेना। इसका आंसर होगा पर्शियन लैंग्वेज में लिखा गया चचनामा को। अब इसके बारे में जरा मैं बता देता हूँ को थोड़ा सा चचनामा के बारे में देख लो, बता देता हूँ। पहली बात कि पर्शियन लैंग्वेज में लिखा गया है। इसके लेखक के बारे में कई बार पूछ लेता है कि चचनामा के लेखक कौन है, तो दो तरीके से आपको देखने को मिलेगा, या तो मिलेगा अली अहमद, या तो मिलेगा अली अहमद, या तो मिलेगा क्या अली कुफी, अली कुफी, ठीक है, दोनों ही सेम व्यक्ति का नाम है कुफी, ठीक है। तो अली अहमद या फिर अली कुफी ने लिखा है चचनामा नाम के एक जो बुक है उसको, ठीक। अब ये लिखा है किसके बारे में, तो ज़रा देख लो। चचनामा जो लिखा गया, सबसे पहली बात जान लो कि चचनामा का अर्थ क्या होता है। तो इसका अर्थ होता है चच की कहानी, चच की कहानी। और ये चच कौन थे भाई, तो चच जो थे वो सिंध का एक हिंदू राजा थे, सिंध के एक हिंदू राजा थे, ठीक है। और एक नाम मैं लूँगा तो आप लोग तुरंत समझ जाओगे, क्या समझ जाओगे, हिस्ट्री में पढ़े होगे। तो चच के पुत्र का नाम था दाहिर। अब आप लोग समझ जा रहे होंगे कि मैं कहाँ रिलेट करने की कोशिश कर रहा हूँ। तो चच का नाम था दाहिर, और दाहिर के ही शासनकाल में मोहम्मद बिन कासिम सिंध पर आक्रमण करते हैं। और मोहम्मद बिन कासिम जो प्रथम आ, मुस्लिम शासक थे, वो अगर पूछा जाए अगर क्वेश्चन में कि प्रथम मुस्लिम शासक जो आ, इंडिया के क्षेत्र में जो आक्रमण किए थे वो कब किए थे? तो 712 ईस्वी में, 712 एडी में, है ना, 712 एडी में। और उसके बाद क्या करते हैं, मोहम्मद बिन कासिम दाहिर के शासनकाल में सिंध पर आक्रमण करते हैं और सिंध और मुल्तान को जीत लेते हैं। और अभी सिंध और मुल्तान पाकिस्तान में है, ठीक है। इतनी सी बात समझ गए आप लोग। तो चच कौन थे? एक तरह से कह सकते हो कि दाहिर के पिता थे। एक तरह से क्या मतलब पिता ही थे, मतलब मैं उल्टा बताने की कोशिश कर रहा हूँ। पहले बताया कि चच के पुत्र थे दाहिर, जिसके शासनकाल में मोहम्मद बिन कासिम अटैक करते हैं और सिंध और मुल्तान को जीत लेते हैं। दूसरे तरीके से बोल सकते हैं कि दाहिर के पिता थे चच, जिसके बारे में चचनामा को लिखा गया है। चचनामा को कौन लिखते हैं? अली अहमद या फिर अली कुफी नामक एक राइटर, ठीक है। और इसमें किस चीज़ का वर्णन दिया गया है? तो सिंध पर अरबों का विजय के बारे में ये बताया है, ठीक है। तो चचनामा के बारे में कभी पूछ ले कि किसके बारे में डिस्कस किया है, तो सिंध पर अरबों का विजय के बारे में बताया गया है। चचनामा का अर्थ होता है चच की कहानी, यानी चच, चच तो एक हिंदू राजा थे सिंध के, ठीक है। पूरे मुझे लगता है कि क्लियर है चचनामा के बारे में पूरा डिटेल। अब देख लो सेवेंटी फोर्थ नंबर में यहाँ पर दिया है with reference to the cultural history of India, मतलब सांस्कृतिक हिस्ट्री जो है इंडिया के, द मेमोराइजिंग ऑफ क्रॉनिकल्स, मतलब जो डेट को मेमोराइज करने का काम हुआ करता था वो किसका हुआ करता था, यही क्वेश्चन पूछा है। या फिर डायनेस्टी के हिस्ट्रीज़ के बारे में किसको पता हुआ करता था, एपिक टेल्स, एपिक मतलब वेद पुराण के बारे में जिसको डिटेल में पता होता था वो किसके प्रोफेशन आता था, ये पूछ रहा है ये, ठीक है। तो ये किससे रिलेटेड है? तो ये आपका रिलेटेड है, आ, देखो मगध है ना, ये मगध से रिलेटेड है। क्यों मगध से रिलेटेड है? क्योंकि मगध के जो वंशज हुआ करते थे, डिसेंडेंट होते थे, आ, वो किसके हुआ करते थे? तो वहाँ के जो प्रिस्टली फैमिली के बारे में ये पूछा है, प्रिस्टली फैमिली यानी पुजारियों के बारे में पूछा है, ठीक है। वैदिक पीरियड से रिलेटेड क्वेश्चन है ये। तो इसका आंसर होगा आपका मगध, मगध इसका आंसर है। फिर ये देखो सेवेंटी फिफ्थ नंबर क्वेश्चन में पूछा है कि चाइनीज ट्रेवलर सुंग यून, सुंग, सुंग यून दिया है यहाँ पे, संयुगन भी मैं बताया हूँ हिंदी में इसको, है ना, संयुगन ऐसे लिखा जाता है, संयुगन, है ना। तो सुंग यून जो है वो ट्रैवल किए हैं इंडिया में किसके थ्रू? अब आपको याद है जो मैं बताया था सारे चाइनीज़ ट्रैवल के क्रॉनिकल को ध्यान में रखने को, फांसी हुई, अगर आपको याद हो, फांसी हुई मैं एक ट्रिक बताया था कि कौन कौन पहले आया था, है ना, फाहयान आया था, फिर कौन कौन आया था, सब कुछ मैं बता चुका हूँ, ठीक। अब देख लो, तो इसी में आता है आपका ये सी वाला, मतलब सा वाला पार्ट संयुगन के बारे में। तो ये आए थे 518 से 22 एडी के बीच, ठीक है, 518 से 522 एडी के बीच। तो इसका आंसर है आपका फर्स्ट नंबर ऑप्शन करेक्ट है। फिर यहाँ पर कौन सा सेवेंटी सिक्स नंबर देखो, यहाँ पर दिया है इकतीस सौ एक बी सी, है ना, मतलब किसके बारे में, ये इसके बारे में दिया होगा लगता है, महाभारत का डेट दिया है। हम्म, as the date of Mahabharata war is mentioned in which of the following inscription, कौन से इंस्क्रिप्शन में इकतीस, इकतीस सौ एक बी सी को बताया कि महाभारत का क्या था, आ, काल रहा था, है ना, महाभारत इसी इस, आ, मतलब इकतीस सौ एक बी सी में हुआ था।
तो ये इसका आंसर क्या है, कौन सा इंस्क्रिप्शन में ऐसा मेंशन किया गया है भाई? तो ये मेंशन किया गया है आपका Aihole inscription of Pulakeshin second, है ना। इसके बारे में डिटेल बता ही चुका हूँ। तो इसका आंसर नंबर होगा ए नंबर ऑप्शन करेक्ट है, मतलब महाभारत के बारे में भी उसमें लिखा गया है। अब यहाँ पर सेवेंटी सेवन है मेरे विचार से, ये ये पूरा आखिरी क्वेश्चन है। यहाँ पर क्या दिया है देखो, यहाँ पर दिया है Rabatak inscription is associated with. तो रबातक इंस्क्रिप्शन जो है ये किससे बिलोंग करता है? तो ये बिलोंग करता है आपका कनिष्क से, ठीक है, कनिष्क से बिलोंग करता है रबातक इंस्क्रिप्शन, ध्यान में रखना। रबातक किससे? कनिष्क से। अब ज़रा देखो, अब देखो रबातक शिलालेख है कहाँ? तो ये अफगानिस्तान में है, है ना। और मैं बता चुका हूँ कि कुषाण वंश जो, जो है, आ, जो कुषाण वंश है ये कहाँ कहाँ पाकिस्तान में, नॉर्थ इंडिया में, अफगानिस्तान में भी फैला हुआ था, है ना, कुछ सेंट्रल एशिया में भी फैला हुआ था। और किसने इसकी स्थापना किया ये भी बता चुका हूँ, कदफिसस ने किया था, है ना। अब ज़रा देख लो, यहाँ पर कनिष्क है, कनिष्क यानी ये कुषाण वंश के सबसे महान सम्राट राजा थे। तो ध्यान रखना कि रबातक इंस्क्रिप्शन किससे बिलोंग करता है, कनिष्क से, ठीक है। तो पूरे क्वेश्चन को मैं क्लियर कर दिया हूँ और सारा डिटेल बता दिया हूँ, मुझे नहीं लगता कोई कन्फ्यूज़न हुआ होगा। अगर वैसा कोई कन्फ्यूज़न है तो आप कमेंट में मुझे पूछ सकते हो, ठीक है। रेलेवेंट लगा तो मैं आंसर दूंगा वहाँ पर। तो चलिए आज भी हम लोग बहुत कुछ सीखे और इसी तरीके से कोशिश करूँगा धीरे धीरे कंप्लीट करने की। जैसे जैसे मुझे टाइम मिलेगा उसके हिसाब से बनाऊंगा वीडियो, ठीक है। तो ऐसा आपको नहीं, ये मतलब मैं इसको कह सकते हो कि एक्स्ट्रा बेनिफिट के तौर पर मैं आप लोगों के लिए बना रहा हूँ, तो मतलब परेशान मत करना आप लोग कि कब करोगे कैसे करोगे, ठीक है, क्योंकि टाइम जैसे जैसे मिलेगा वैसे करूँगा। बाकी तो मैं बता ही चुका हूँ कि कहाँ मेरा टाइम ज़्यादा जाता है, ठीक। तो चलिए आज भी बहुत कुछ सीखे, आज का क्लास यहीं रैप अप करते हैं। Thank you very much.